दोस्तों गर्मी वाली सब्जी या बरसाती सब्जीयों का सीजन खतम हो गया है और आने वाली है सर्दी सर्दी सुरू होते ही मार्केट में तरह तरह की सब्जीयों का धेर लग जाता है लेकिन सर्दीयों में उगने वाली सब्जी अगर आप अच्छे खासे मात्रा में अपन अबी भी कुछ सब्जियां इस पर लगी है छिटपूर तो इसके भ़ों से हमें नहीं रहना है बलके इसको जल्दी-जल्दी हटा के हमें सर्दियों में हार्विस्टिंग लेने के लिए सर्दियों की तैयारी करनी होगी इनकी मिट्टी को रिचार्ज करना होगा ताकि ये मिट्टी दिल्कुल फरेस ताजी और उपजाव बन सके जिससे के हम सर्दियों में अच्छे खासे मात्रा में अपने टेरस गार्डन में सब्जियों की हार्वेस्टिंग ले सके नमस्कार दोस्तों हम और हमारा गार्डन में आपका स्वागत है दोस्तों अगर आप गार्डनिंग कर रहे हैं तो सिर्फ ट्रोपिकल गार्डनिंग में डिपेंड ना रहें बलके आप कोशिस करें कुछ न कुछ सबजीयों की बेले भी अपने गार्डन में जरूर एड करें गार्डनिंग का शौप तो पूरा होगा ही होगा साथी साथ आपको एक अच्छी वेराइटी की सबजी 100% ओर्गेनिक जिसे आप खुद उगा कर अपने हाथों से हार्वेस्टिंग करेंगे तो उसका टेस्ट आपको मार्किट वाली सबजी में नहीं मिलेगा इसी टोपिक पर आज का हमारा वीडियो है टाके छोटे छोटे पोर्ट में अब गार्डनिंग करके अपने टैरस से अच्छे खासे मात्रा में सबजी की हार्वेस्टिंग ले सके तो सर्दियों में अगर आप अच्छे खासे मात्रा में सबजीयों की हार्वेस्टिंग लेना चाते हैं तो उसके लिए क्या-क्या तैयारी करनी है मिट्टी कैसे बनानी है मैं आज आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिसमें कि बहुत कम मात्रा में मिट्टी का यूज होगा जादा तर बेस्टेज का यूज करेंगे ताकि पोर्ट लाइट वेट रहे और पौदों को हमेसा नूट्रिसन देता रहे जो लोग शेहर में रहते हैं अक्सर आपको ये लगता होगा इतने मिट्टी कहां से लाए या छट पर इतना वेट नहीं डाल सकते तो उनके लिए ये हमारा वीडियो खास है कि आपके छट पर जादा वेट नहीं पड़ेगा क्योंकि आज जो मैं तरीका आपको बताने वाला हूँ सब्जियों का जो क्रेट है या मचली की पेटी है या ग्रोबेग है इन सब को बहुत कम मिट्टी में नाम मातर की मिट्टी से आप कैसे फिल कर सकते है और आपके गार्डन में ही बहुत सी ऐसी वेस्टेज मिल जाएंगी जिसका इस्तमाल करके आप बहुत अच्छे खासे मातरा में अच्छी क्वालिटी की सब्जी की हार्वेश्टी ले पाएंगे पेटीओं को भरने के लिए या गरोबेव भरने के लिए अलग से नहीं मिट्टी नहीं लानी है ये देखिए ये बोडियों में भरी हुई मिट्टी है जिसमें मैंने सब्जियों की बेज लगाए थी सब्जी खतम हो गई इसी मिट्टी को वापस धूप में सुखा कर रिचार्च करके दुबारा इसी मिट्टी से मैं अपना ये पेटी भरने वाला हूँ ये दो सब्जी की केरेड भी हमारी खाली हो चुकी है इस पर हमने मिर्च का पौधा लगा रखा था इसकी मिट्टी भी पलट के रिचाज कर लूँगा ये मिट्टी भी बहुत अच्छी मिट्टी है तो सबसे पहले मैं इन बोड़ियों की मिट्टी को पलट के खाली कर देता हूँ जितनी भी बोड़ी है या जितने भी पोट खाली हुआ है इस तरह की जो सबजी की जो ट्रे खाली हुई है जो भी चीजें हमारे पास खाली हुआ है उन सब की मिट्टी को इस तरह से पलट के फैला देना है और दो दिन के लिए अच्की तरह से इसे धूब दिखा देना है त सारी बोड़ियों की मिट्टी हमने पलट लिया है यहां पर और पलटने के बाद अब इसे चारो तरफ फैला देना है इस तरह से आप फैला है ताके यह मिट्टी अच्छी तरह से सूख जाए तो दो दिन के लिए हमें इस मिट्टी को यहां पर फैला के छोड़ना है ताके मि की सूख जाएगी तो इन में जितने भी जड़े हैं जो हमारी सब्जीयों की बेले थी इन सारे जड़ों को हमें अलग कर लेना है और इधर मैं आपको दिखाओ तो यहां पर हमने पत्ते सूखने के लिए छोड़ा हुआ है पत्ते सूख जाएंगे तो हमारा ये भी इसको फि पुटियों को बरना हो ये देखिए बोरियोंon में मैंने सब्जी की देलों को भी ठुष ठुष के भर रखा है तो इसे भी बोरियों से वापस बाहर निकालकर अच्छी तरह से सुखा लेता हूँ ये देखिये दो धिन धुब दिखाने के बाद हमारी मिट्टीं सूख सारी सब्जियों की बेलों की जड़े निकली है इसे हमने छाट के अलग कर दिया है यह जो पत्तों को मैंने सूखने के लिए डाला था पत्ते भी पूरी तरह से सूख चुका है सब्जी की बेले सूख चुकी है अब प्रोसेस हमारा सुरू होता है इसमें कंपोस्ट मिलाने का कंपोस्ट के लिए मैं यूज करने वाला हूँ गोबर की खाद सब्जियों की बेले अगर आप लगाना चाते है या जिस तरह की भी सब्जी लगाना चाते है गोबी हो गाजड हो मूली हो सल्यम हो धनिया हो पुदीना हो मेथी हो हर तरह की सब्जी के लिए गोबर की खाद best खाद होता है इसे आप अपने compost में जरूर एड़ करें तो हमारी मिट्टी पहले से ही compost वाली है तो हमें जादे compost एड़ करनी की जरूरत नहीं है तो मैंने इसमें 20 परफन के कड़ी गोबर की खाद मिला दी है उसके बाद ये चीट जो मैं मिला रहा हूँ ये बहुत ही unique इसे ना ढोना है ना सुखाना है ना चानना है ये बहुत आसानी से बन जाता है इसका पूरा प्रोसेस मैं आपको दूसरी वीडियो में दिखा दूँगा कैसे आप चाई की पत्ती का compost बना सकते हैं ये बहुत ही powerful compost बनके तयार होता है इसका इस्तमाल आप किसी भी सबजी क पूदे पर करेंगे तो उसका result आपको देखते ही बनेगा इसके बाद एक बहुत एहम चीज जो आपको अपनी मिट्टी के साथ डालना बहुत जरूरी है ये है नीम की खली और ये नीम की खली एकदम ही नेचुरल वाला है देशी प्योर वाला है नीम के दानों को मशीन मे डाल कर उसकी तेल निकाल ली जाती है और इस तरह से ये खली बनके प्यार हो जाती है तरह से सरसो की खली होती है ठीक इसी तरह से ये नीम की खली है और बहुत अच्छा कारगर ओरिजिनल नीम की खली है इसे इस मिट्टी के हिसाफ से 200-500 गरम हमें डाल देना है नीम की खल में फंगस को लगने नहीं देगा साती साथ जड़ों को इस ट्रोंग बनाएगा जिससे तोदों में गरोध तेजी से आएगी बस हो गया अब हमें इस पर जादे कुछ मिलाने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमारी पुरानी मिट्टी है तो मिट्टी में पहले से ही कंपोस्ट है तो इन चीजों को डालके हम इसी मिट्टी को रिचार्ज करके एकदम ही ताकतवर और उपजाव मिट्टी बना देंगे तो इन चीजों को डालने के बाद अब आपको अच्छी तरह से मिक्स कर देनी है मिक्सिंग जितनी अच्छी होगी तोदा उतने अच्छे तरह से गरो से mix हो गई है और mix करने के बाद इन मिट्टी को हमने एकठा कर लिया है ताके हमें अपने container में गड़ो बेग में भरने में आसानी रहे यह एक दम तयार हो गया है मिट्टी का structure से ही पता चल रहा है कि कितनी भूरबूरी मिट्टी है और यह मिट्टी सिर्फ भूरबूरी नहीं है बलके nutrition से भी भड़पूर है मिट्टी को देखे आप यही सोच रहे होंगे कि हमने इतने कम मात्रा में compost मिलाया है तो इसमें सब्जी अच्छे गड़ो नहीं होगी लेकिन आप इस बात का अंदाजा कभी लगा पाएंगे जब इस तरह की मिट्टी बनाकर आप सब्जीयों के पोदों को गड़ो करेंगे अब हमारे पाथ सारी चीजें तयार है मिट्टी तयार हो गई हमारे container यहां तयार है पत्ते सूख चुके हैं सब्जीयों की बेले सूख चुकी है ट्रे के नीचे या container के नीचे हमने एक लगा दिये अब इस पर इन मिट्टी को फिल करना है तो यह चीज बहुत important होगा कि किस तरह से आप कम से कम मिट्टी में अपने container को या गड़ो बेक को फिल करेंगे जिसकी weight एकदम ही कम होगी लेकिन उप जाओ इतना अच्छा होगा कि आप सब्जीयों को तोरते तोरते ठक जाएंगे सबसे पहले मैं इस मचली की पेटी जो थार्मो कोल से बनी है नीचे हमने drainage hole कर लिये हैं और इसके base में हमने इटे लगा दी है तो इस पर सबसे पहले मैं एक इंच इसकी पतली लियर इस मिट्टी की मिछा दूँगा हमें इसके drainage hole पर कोई टिपरी रखने की ज़रूरत नहीं है एक इंच हमने इसके इस मिट्टी की लियर मिछा दी उसके बाद हमें अपने garden का base stage को इसके अंदर डालना है चाहे वो सूखे पत्ते हो या सबजी की बेले हो मैंने ये सुखा के ready रखा है तो इन ही को मैं इसके उपर भरने वाला हूँ और maximum इन सूखे पत्तों से ही मैं अपने केटी को भरने वाला हूँ इनमें अगर पलास्टिक की कुछ चीज हो तो उसे आप बाहर जरू निकाल दे इसका 70% यानि के maximum आपको सूखे पत्तों से या सूखी वी सबजी की बेलों से इस कंटेनर को भरना है इसी तरह मैं इन सबजी की कैरेट को भी भर लेता हूँ इससे पहले भी मैंने इससे सबजियां गरो करके रखा था जिसकी मिट्टी मैंने पलेटे वे आपको दिखाई थी ये देखिए maximum हमने इस मचली के पोट को सूखे पत्तों से या गार्डन के कचरों से भर दिया है इसको भी इसी तरह से किया है यानि के सभी डब्बों को सभी कंटेनर को हमने maximum सूखे पत्तों से भर दिया है इसी तरह से आप गरो बेग को भी खिल कर सकते है मैं गरो बेग का इस्तमाल नहीं करता हूँ जिन चीजों का मैं इस्तमाल करता हूँ वो चीजें आपको दिखा रहा हूँ अब मैं इसके उपर बाकी बचीवी जगों पर मिट्टी खिल कर देता हूँ जो मिट्टी हमने अभी बनाई थी और इसी तरह से सभी कंटेनर में सभी गरो बेग में या वो जितने डब्बे है पलास्टिक की बाल्टी हो तूटा हुआ कंटेनर हो नहीं कुछ है तो पलास्टिक की बोड़ियों को जिन जिन में आपको सब्जी की बेले लगानी है या सब्जी के पोदे लगाने सभी तरह के ड्रम, पोट, डब्बे, गरोबे भर सकते हैं हमने इन क्रेटियों को भरने के लिए सिर्फ 30% मिट्टी का यूज किया है यानि कि 30% effort, 30% load 70% weight हमने कम कर दिया और हमने पत्तों से भरा है तो धीरे धीरे जब ये decompose होगा तो हमारे पोदों में जो ग्रोट आएगी उसमें जो fruiting होगा वो आपको देखते ही बनेगा तो इस तरह से हमने सारी पेटियों को भर दिया है इस तरह अब जो चीज लगाएंगे किसी भी तरह की सबजी इंडिया में जितने परकार की सबजी होती है कोई भी सबजी इस पर लगा देंगे तो वो पोदा बहुत तेजी से गरोट करेगा और उस पर इतने जादे मात्रा में फल लगेंगे कि आप परोसीयों को बाट पहीं फिरेंगे अब एक बहुत जरूरी और important point आपने मिट्टी बहुत अच्छी तरीके से बनाई कंपोस्ट महंगे से महंगे मिलाया ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आपने खाद भी डाली लेकिन अच्छी मात्रा में अगर आपको सबजियों की या फलों की यानि कि आपको अपने गादन से अच्छा रिजल्ट लेना है तो अच्छी क्वालिटी की बीज का होना बहुत जरूरी है वरना आप कितना भी मेहनत कर लें कितने भी खाद डाल दें कितना हुग केर कर लें बीज अच्छी क्वालिटी की नहीं होगी तो आप अच्छे रिजल्ट नहीं ले पाएंगे चाहे आप एक गादनर हो या कोई फार्मर इस बात को आप ध्यान में जरूर रखें ये रेखिए मैंने अपने लिए सबजियों की बीज मंगवा रखें इसमें इतनी सारी सबजी की वराइटी है कि जो भी सबजी खोजेंगे वो सारी सबजियों के बीज इसमें आपको मिल जाएंगे चाहे कद्दू हो, लोकी हो, खीरा हो, पालक हो, धनिया हो, मूली हो, सल्यम हो, गाजर हो तो ये बीज हमने कहां से मंगवाए है ये बीज सस्ते बीज नहीं है ये सारे बीज अच्छी क्वालिटी की और हाई विरिट वराइटी के बीज है और इन बीजों में उपच की छमता अधिक होती है बड़े बड़े फार्मर इसे तरह से हाई क्वालिटी की बीज अपने फारब में गरो करते हैं जिससे के पूरे शहर में हमेशा सब्जी की सप्लाई वो कर पाते हैं लेकिन इन बीजों की कोस्ट बहुत हाई होती है सब्जी के बीज ले ले, कंपोस्ट ले ले, कोई भी खाद ले ले, नीमखली ले, सरसो की खली सभी चीज आपको यहाँ पर मिल जाएगा तो राजिप किचन गादनिंग का नंबर मैं यहाँ स्क्रीन पर लगा देता हूं इन से कॉंटेक्ट करके आप घर बैठे अपने लिए सभी तरह की सब्जीयों के बीच खाद, कंपोस्ट, नीमखली और भी बहुत कुछ घर बैठे मंगवा सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही हमारे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट करना ना भूले और हाँ वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेर भी कर दें जो लोग अभी तक हमारा ये चैनल सब्क्राइब नहीं किये हैं वो चैनल को सब्क्राइब करके बेल आइकन को ओल प्ले कर ले ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो मिलते हैं इसी तरह की पेड़ पौदो से जुड़ी जानकारी लेकर तब तक के लिए हमें दीजिये जाज़ा